प्रश्न एक, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न पहला का पहला है साइन तीस डिग्री, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री। ये है प्रश्न, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री। तो साइन तीस डिग्री का मान कितना होता है? तो साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो। देखिए साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो और कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो। तो साइन तीस डिग्री और कॉस साठ डिग्री का मान बराबर होता है। देखिए साइन तीस डिग्री और कॉस साठ डिग्री एक बटा दो। तो साइन तीस डिग्री के जगह पे क्या लिख देंगे? एक बटा दो प्लस कॉस साठ डिग्री। तो कॉस साठ डिग्री के जगह पे लिख देंगे एक बटा दो। तो एक बटा दो प्लस एक बटा दो, साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो और कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो। तो बीच में प्लस का चिन्ह है, यानी जोड़ देंगे इसको। तो दो लघुत्तम लेंगे, तो दो जब लघुत्तम ले लेंगे तो यहाँ पे हर बराबर है, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे, यानी एक प्लस एक। तो एक प्लस एक कितना हो जाएगा, यानी दो, और बटा में भी दो है, तो दो बटा दो एक, यानी इसका उत्तर आ जाएगा एक। इसका उत्तर कितना आएगा? एक। तो साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री बराबर एक आएगा। दूसरा, तो दूसरा है साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। तो प्रश्न क्या है? साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है और कॉस पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है? तो देखिए साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। साइन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है? एक बटा रूट दो। और कॉस पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। तो साइन पैंतालीस डिग्री और कॉस पैंतालीस डिग्री का मान बराबर होता है एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो।
तो हम लिख लेंगे यहाँ पे एक बटा रूट दो प्लस एक बटा रूट दो, यानी साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो और कॉस पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। लेकिन यहाँ साइन स्क्वायर है, इसीलिए इस पे स्क्वायर यानी वर्ग दे देंगे। यहाँ भी कॉस स्क्वायर है, कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है तो यहाँ भी वर्ग दे देंगे। देखिए साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान लिख करके वर्ग दे देंगे, क्योंकि साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है और कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है तो कॉस पैंतालीस डिग्री का मान लिख करके वर्ग दे देंगे। तो एक बटा रूट दो का वर्ग, तो एक का वर्ग एक हो जाएगा, एक बटा रूट दो का वर्ग तो एक का वर्ग एक होगा, एक गुना एक एक होगा, और रूट दो का वर्ग तो रूट दो का वर्ग यानी रूट दो गुना रूट दो, दो हो जाएगा। तो एक बटा दो प्लस, अब यहाँ भी एक बटा रूट दो का वर्ग तो एक का वर्ग एक बटा रूट दो का वर्ग यानी रूट दो गुना रूट दो, दो हो जाएगा। अब दो और दो का लघुत्तम दो हो जाएगा, तो हर बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख लेंगे एक प्लस एक यानी दो बटा दो, तो दो से दो यानी दो को दो से भाग देंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा एक। तो इसका भी उत्तर कितना आएगा, एक आएगा, यानी साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री बराबर क्या आएगा, एक आएगा इसका उत्तर। तीसरा, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री माइनस टेन पैंतालीस डिग्री। तो प्रश्न क्या है, साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री माइनस टेन पैंतालीस डिग्री। तो तीसरा प्रश्न है साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री माइनस टेन पैंतालीस डिग्री। तो साइन तीस डिग्री कॉस साठ डिग्री और टेन पैंतालीस डिग्री का मान हम इस, इसको देख लेते हैं। तो ये सब का मान आपको याद कर लेना है, ठीक है। तो साइन तीस डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा दो, कॉस साठ डिग्री, देखिए साइन तीस डिग्री का मान एक बटा दो और कॉस साठ डिग्री, तो कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो, ठीक है। और टेन पैंतालीस डिग्री, तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक। देखिए टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक। तो साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो प्लस कॉस साठ डिग्री, कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो माइनस टेन पैंतालीस डिग्री, तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक। तो साइन तीस डिग्री की जगह पे एक बटा दो लिख लेंगे, कॉस साठ डिग्री की जगह पे एक बटा दो लिख लेंगे और टेन पैंतालीस डिग्री के जगह पे एक लिख लेंगे। अब यहाँ पे दो और दो का लघुत्तम दो ले लेंगे, दो और दो का लघुत्तम दो ले लेंगे, तो यहाँ पे हर बराबर है तो जो अंश में है उसको लिख लेंगे एक प्लस एक। अब यहाँ पे हर में कुछ नहीं है तो बस दो को एक से गुना कर देंगे, यानी दो गुना एक दो। देखिए यहाँ पे हर में कुछ नहीं है तो दो गुना एक दो, और माइनस है तो माइनस दे देंगे, यानी एक प्लस एक क्या हो गया दो, तो दो माइनस दो बटा दो इस तरह लिख लेंगे। तो एक प्लस एक क्या हो गया दो, और दो माइनस दो बटा दो, तो दो माइनस दो बटा दो क्या हो जाएगा, तो दो में से दो गया शून्य, यानी शून्य बटा दो, तो शून्य को दो से भाग देंगे, यानी शून्य को किसी भी संख्या से भाग देंगे तो शून्य आएगा, यानी इसका उत्तर आ गया शून्य, इसका उत्तर आ गया शून्य। तो साइन तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री माइनस टेन पैंतालीस डिग्री बराबर कितना आ जाएगा शून्य। प्रश्न चार, तो प्रश्न चार है अंडर रूट एक जोड़ टेन स्क्वायर साठ डिग्री। तो प्रश्न क्या है, अंडर रूट एक जोड़ टेन स्क्वायर साठ डिग्री, तो अंडर रूट एक जोड़, अब टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है, तो टेन साठ डिग्री टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन। देखिए टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है? रूट तीन। तो यहाँ पे रूट तीन लिख लेंगे, लेकिन यहाँ टेन स्क्वायर साठ डिग्री है इसलिए रूट तीन का वर्ग कर देंगे तो हो जाएगा अंडर रूट एक प्लस रूट तीन का वर्ग, तो रूट तीन गुना रूट तीन तीन हो जाएगा, यानी अंडर रूट एक प्लस अंडर रूट एक प्लस तीन हो जाएगा, क्योंकि रूट तीन का वर्ग तीन होता है, तो तीन एक चार, यानी अंडर रूट चार हो जाएगा। अंडर रूट चार, तीन एक कितना होता है? चार, तो चार का वर्गमूल दो होता है, यानी इसका उत्तर हो जाएगा दो। इसका उत्तर कितना हो जाएगा? दो। चार किसका वर्ग है? दो का, तो चार का वर्गमूल दो लिख देंगे यहाँ पे, तो इसका उत्तर हो गया दो। प्रश्न पाँच, तो पाँच में है टेन साठ डिग्री, टेन साठ डिग्री गुना कॉस तीस डिग्री, टेन साठ डिग्री गुना कॉस तीस डिग्री, तो टेन साठ डिग्री का मान, तो टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन, और कॉस तीस डिग्री, तो कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो। तो टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है? रूट तीन, तो हम यहाँ पे लिख देंगे रूट तीन गुना कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो, कॉस तीस डिग्री का मान कितना होता है? रूट तीन बटा दो, तो इस तरह लिख लेंगे। तो रूट तीन गुना रूट तीन, देखिए टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन और कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो, तो रूट तीन गुना रूट तीन कितना हो जाएगा? तीन और बटा में दो है, यानी रूट तीन गुना रूट तीन तीन हो जाएगा, और बटा में क्या है? दो है, यानी तीन बटा दो इसका उत्तर होगा। इसका उत्तर कितना होगा? तीन बटा दो। तो इस तरह से प्रश्न पाँच हल करेंगे। प्रश्न दो, यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री तब इनके मान ज्ञात करें। तो प्रश्न दो का पहला है tan square theta, tan square theta plus एक बटा sine square theta, sine square theta. तो थीटा बराबर कितना दिया हुआ है? पैंतालीस डिग्री। देखिए ऊपर में प्रश्न में यदि थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री यानी क्या दिया हुआ है, यदि थीटा बराबर 45 डिग्री तब इनके मान ज्ञात करें, यानी थीटा की जगह पे 45 डिग्री लिख लेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर 45 डिग्री प्लस एक बटा साइन स्क्वायर 45 डिग्री, इस तरह लिख लेंगे। तो थीटा की जगह पे 45 डिग्री लिख लेंगे क्योंकि थीटा बराबर 45 डिग्री दिया हुआ है। तो टेन 45 डिग्री का मान क्या होता है, तो टेन 45 डिग्री, देखिए टेन 45 डिग्री का मान होता है एक, ठीक है, टेन 45 डिग्री का मान एक होता है, और साइन 45 डिग्री, तो साइन 45 डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे टेन 45 डिग्री का मान एक होता है तो एक लिख लेंगे, और टेन स्क्वायर 45 डिग्री है इसलिए इस पे वर्ग दे देंगे, तो एक प्लस एक का वर्ग प्लस एक बटा एक बटा, अब साइन 45 डिग्री, तो साइन 45 डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा रूट दो, क्या होता है, एक बटा रूट दो। साइन 45 डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा रूट दो, तो साइन स्क्वायर 45 डिग्री है तो इस पे हम स्क्वायर दे देंगे, तो कितना आ जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा, तो एक का वर्ग एक होगा, एक का वर्ग यानी एक गुना एक, एक होगा, प्लस एक बटा, अब एक बटा रूट दो का वर्ग, एक बटा रूट दो का वर्ग, तो एक का वर्ग एक बटा रूट दो का वर्ग दो, तो हम यहाँ पे दो लिख लेंगे। देखिए एक बटा रूट दो का वर्ग है तो एक का वर्ग एक, रूट दो का वर्ग दो। अब यहाँ पे हो जाएगा एक प्लस, अब देखिए दो गुना एक दो, दो ऊपर चला जाएगा, ठीक है, दो जो हर है यहाँ पे, हर यहाँ पे दो क्या है, हर है और एक अंश है, तो अंश और हर गुना हो जाएगा, यानी एक गुना दो, यानी एक गुना दो और बटा में एक है। देखिए तो दो और एक गुना हो जाएगा और बटा में एक है, तो एक से एक खत्म हो गया, यानी क्या बचा, बच गया यहाँ पे गुना में है इसलिए एक से एक काट लिए, तो एक प्लस दो बचा यहाँ पे दो, यानी इसका उत्तर हो गया तीन, दो एक तीन। तो प्रश्न दो का पहला का उत्तर होगा तीन।
दूसरा, दूसरा है cos square theta, cos square theta minus sine square theta. प्रश्न क्या है? Cos square theta minus sine square theta. तो यहाँ पे थीटा बराबर 45 डिग्री दिया हुआ है, तो इसको लिख लेंगे कॉस स्क्वायर 45 डिग्री माइनस साइन स्क्वायर 45 डिग्री। तो थीटा के जगह पे क्या लिख लेंगे? 45 डिग्री, क्योंकि थीटा बराबर 45 डिग्री दिया हुआ है। तो कॉस 45 डिग्री का मान कितना होता है और साइन 45 डिग्री का मान कितना होता है। तो कॉस 45 डिग्री, देखिए कॉस 45 डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो और साइन 45 डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। तो कॉस 45 डिग्री का मान कितना होता है? एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो। अब यहाँ पे कॉस स्क्वायर 45 डिग्री है तो इसका वर्ग कर देंगे, माइनस साइन 45 डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो। अब यहाँ पे साइन स्क्वायर 45 डिग्री है तो इसका वर्ग कर देंगे। अब एक का वर्ग एक होगा, रूट दो का वर्ग यानी रूट दो गुना रूट दो, दो हो जाएगा, माइनस एक का वर्ग एक, रूट दो का वर्ग यानी रूट दो गुना रूट दो, दो हो जाएगा। दो और दो का लघुत्तम दो, हर बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे एक माइनस एक, तो एक में से एक घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? शून्य, यानी शून्य बटा दो। तो शून्य को किसी भी संख्या से भाग देंगे तो शून्य आ जाएगा। तो इसको हम इस तरह से हल करेंगे।